Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay चोपड़ा आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, अभी 14 जून को Result आ जाएगा और उसके बाद में MCC और स्टेट की Counselling स्टार्ट हो जाएगी। ऐसे कैंडिडेट जिनको government कॉलेज नहीं मिलती है और उनके Marks कम हैं और वो थोड़ा सा बजट अफोर्ड कर सकते हैं, तो उनके लिए मैं यहाँ चार पॉपुलर स्टेट्स के बारे में बताऊंगा जिनमें स्टूडेंट admission लेना पसंद करते हैं। किसी भी स्टेट के अपने government कॉलेज में admission नहीं मिलने से सभी स्टूडेंट, सभी स्टेट के स्टूडेंट इन चार स्टेट में admission लेना पसंद करते हैं और इनमें admission लेते हैं। मैं आपको इनमें सीटें बताऊंगा, कितनी seat है और कितनी Fees है, कितनी Fees हो सकती है, कितनी cutoff रही है प्रीवियस ईयर में, अभी cutoff कितनी रह सकती है, और भी कुछ मैं आपको ऐसे मेरिट और डीमेरिट बताऊंगा जो आपको अभी तक मालूम नहीं होगा। तो सबसे पहले हम बात करते हैं Karnataka स्टेट की। जो मैं चार स्टेट्स की बात करने वाला हूं वो सबसे पहले Karnataka, फिर Kerala, छत्तीसगढ़, UP. इनमें स्टूडेंट admission लेना क्यों पसंद करते हैं इनके बारे में भी बताऊंगा। तो सबसे पहले हम Karnataka स्टेट की बात कर लेते हैं। यहाँ Karnataka स्टेट में education अच्छी होने से, क्योंकि यहाँ के हर एक government और private medical colleges RGUHS यानी Rajiv Gandhi university of health sciences के अंडर आते हैं। government, वहां की government कॉलेजेस भी इसी के अंडर आती हैं इस यूनिवर्सिटी के, और private कॉलेजेस भी इसी यूनिवर्सिटी के अंडर आती हैं। यहाँ ये जो यूनिवर्सिटी है इंडिया की टॉप की यूनिवर्सिटी है और इसके रूल एंड रेगुलेशन बड़े ही सख्त हैं और इन रूल और रेगुलेशन के कारण Karnataka स्टेट की हर एक private medical college और government medical college में स्टडी का जो लेवल है वो बहुत ही अच्छा है। हॉस्पिटल का जो इंफ्रास्ट्रक्चर वगैरह है वो भी इसमें बहुत अच्छा है इस स्टेट में। इसलिए जिन स्टेट्स में जिन बच्चों को वहां के government कॉलेज में या फिर private कॉलेज में भी admission नहीं मिलता है वो स्टूडेंट यहाँ Karnataka स्टेट में admission लेना पसंद करते हैं। कुछ स्टेट तो ऐसे हैं जिनके private medical college में admission न लेकर के स्टूडेंट Karnataka स्टेट के private medical college में admission लेते हैं। अब इनके कॉलेजेस की बात करते हैं हम, तो यहाँ जो टोटल कॉलेजेस हैं वो टोटल कॉलेजेज यहाँ पर 32 private कॉलेजेज हैं। यहाँ टोटल 56 government कॉलेजेज हैं। Karnataka स्टेट में काफी सारी कॉलेज हैं, तो इसमें जो private कॉलेज हैं वो 32 कॉलेजेज हैं। अभी काफी सारे स्टूडेंट इन कॉलेजेस को सेमी government कॉलेज मानते हैं, ऐसा बिल्कुल नहीं है। ये सेमी government कॉलेज नहीं है, ये प्योरली private कॉलेजेज हैं जो किसी संस्था या ट्रस्ट द्वारा संचालित होती हैं। हाँ, इनमें इतना जरूर है, इन private कॉलेजेस में government कोटा होता है और कुछ private कॉलेजेस तो ऐसे हैं जैसे जेजेएमसी हो गया, फादर मुलर हो गया, ऐसे private कॉलेजेस में तो यहाँ के स्टूडेंट जो Karnataka स्टूडेंट डोमिसाइल्ड कैंडिडेट हैं, जिनका government कोटा होता है इन private कॉलेजेस में, वो वहाँ की government seat नहीं लेकर के इन private कॉलेजेस की seat ऑप्ट करते हैं, जबकि government की जो fees है वहाँ पर वो सेवेंटी थाउज़ेंड है और यहाँ जब वो government seat पर आते हैं इन private कॉलेजेस की तो यहाँ डेढ़ लाख रुपए fees है। फिर भी इन private कॉलेजेस में admission लेते हैं government कॉलेज को छोड़ करके। तो ये प्योरली private कॉलेजेस हैं, ये कोई सेमी government कॉलेज नहीं है, बस फ़र्क इतना ही है कि इन private कॉलेजेस में government कोटा भी होता है। अब इनमें टोटल ओपन स्टेट की 717 सीट्स हैं, यानी अदर स्टेट के कैंडिडेट्स इन 717 seat पर admission ले सकते हैं इन 32 private कॉलेजेस में। यहाँ तीन प्रकार का कोटा होता है इन private कॉलेजेस में। सबसे पहले private कोटा होता है, उसके बाद अदर कोटा होता है और एनआरआई कोटा होता है। अदर कोटा और एनआरआई कोटा की fees सेम होती है, वो काफ़ी ज़्यादा होती है। अदर कोटा की seat 261 होती है, हैं और एनआरआई की 767 सीट्स हैं जो बाद में अदर कोटा में कन्वर्ट हो जाती हैं। अब इनकी बात करते हैं fees की, कॉलेज के बारे में मैंने आपको बता दिया है। अब बात करेंगे यहाँ fees की, तो यहाँ 26 कॉलेजेज ऐसे हैं, 26 private कॉलेजेज ऐसे हैं जिनकी जो पिछले ईयर्स तक fees थी ten lakh ninety two thousand eight hundred fifty two rupees थी। एनआरआई अदर की 26 से लेकर के 41,000 तक थी, वो कॉलेज के अकॉर्डिंग fees थी। government की one lakh forty four thousand four hundred ninety six वहाँ की fees थी। ये Karnataka स्टेट के डोमिसाइल कैंडिडेट ही इस fees पर admission ले सकते हैं government seat पर, लेकिन जो private और एनआरआई अदर सीट्स हैं इनमें अदर स्टेट कैंडिडेट भी admission ले सकते हैं। अब इस fees में ये 26 कॉलेजेज हैं जिनकी fees 10 लाख के 92,000 है, लेकिन 6 कॉलेजेज ऐसे हैं जिनकी fees 16 लाख से 22 लाख पर एनम तक है, जिनमें private कॉलेज हैं ये, और अदर कोटा की एनआरआई की fees इनकी अलग है, लेकिन जो नॉर्मल fees है वो 16 से 22 लाख से पर ईयर है। तो सबसे कम fees 16 लाख ख्वाजा बंदे की है। तो इसमें अलग अलग fees है ये सिक्स कॉलेजेस की, लेकिन जो ये 26 कॉलेजेस हैं इनकी ये fees सेम है। अब इस fees के अलावा जो बाकी एक्सपेंस आता है वो वन लाख फिफ्टी थाउज़ेंड के अप्रोक्सीमेटली आता है। अलग अलग कॉलेज का अलग अलग है, हॉस्टल fees अलग है, other fees, computer fees, sorry library fees, ये अदर fees में आती है, ये अलग अलग है। लेकिन मैं आपको लमसम बता देता हूं कि वन लाख फिफ्टी थाउज़ेंड के अंडर है। तो अगर कोई इसमें admission लेना चाहता है इन 26 कॉलेजेस में, तो यहाँ 11 लाख हम fees मान लेते हैं और वन लाख फिफ्टी थाउज़ेंड अलग मान लेते हैं, तो ट्वेल्व थाउज़ेंड फिफ्टी थाउज़ेंड के फिफ्टी थाउज़ेंड यानी ट्वेल्व लाख फिफ्टी थाउज़ेंड के नियर बाई fees बैठ जाती है यहाँ पर। अब यहाँ fees इंक्रीज होती है, पिछले दो तीन सालों से, पिछले साल fees इंक्रीज हुई थी, इससे पहले दो साल तक इंक्रीज नहीं हुई थी। तो ये जब fees इंक्रीज होगी तो आप फिफ्टी थाउज़ेंड के नियर बाई इंक्रीमेंट और लगा लेते हैं, तो ये थर्टीन लाख पर ईयर की fees पड़ जाएगी Karnataka स्टेट में। थर्टीन लाख से पर ईयर में आपका सब कुछ हो जाएगा। साढ़े चार साल की fees लगती है इसमें। सबसे बड़ी बात यह है कि इतनी ज्यादा fees लगने के बाद भी Karnataka स्टेट में इंटर्नशिप के दौरान स्टाइपेंड नहीं मिलता है अदर स्टेट कैंडिडेट को जो ओपन seat पर admission लेते हैं, अदर seat पर admission लेते हैं। हालाँकि वहाँ के जो government कोटा के कैंडिडेट्स हैं, government seat पर आते हैं, उनको 2021 से उनको स्टाइफंड लागू किया गया था जब उन्होंने स्ट्राइक वगैरह किया था तब, लेकिन अदर स्टेट कैंडिडेट को अभी भी स्टाइफंड वहाँ मिलता नहीं है। तो ये कॉलेजों के बारे में मैंने Karnataka स्टेट के बारे में बता दिया है। एजुकेशन अच्छा है, सब कुछ अच्छा है, आप बेझिझक वहाँ admission ले सकते हैं, लेकिन आपको Fees इतनी पड़ेगी, इतनी Fees आप अफोर्ड कर सकते हैं थर्टीन लाख पर ईयर साढ़े चार साल के लिए, और उसके बाद में एक साल इंटर्नशिप में आपको स्टाइफंड तो मिलेगा नहीं, हॉस्टल Fees वगैरह पे करनी होगी, तो आप इसमें admission ले सकते हैं। अच्छा इंफ्रास्ट्रक्चर है और अच्छी यूनिवर्सिटी है, टॉप की यूनिवर्सिटी है ये। अब बात करते हैं हम cutoff की। तो cutoff का यहाँ ऐसा रहा है कि जो प्रीवियस ईयर में cutoff रही है वो 517 मार्क्स थर्ड राउंड तक cutoff रही है। हालाँकि ये आगे वाले राउंड में 503 तक आ गई थी स्ट्रे राउंड में, लेकिन हम स्ट्रे राउंड का लेके नहीं चल सकते, वो एक दो seat बचती हैं और उसमें स्टूडेंट को admission कहीं लेना ही होता है। इसमें तो वो स्टूडेंट seat लेते हैं जिनको ऐसा लगता है कि या तो मेरे को seat मिल जाएगी या दोबारा तैयारी कर लूँगा। तो 503 तो एक दो seat के लिए रही थी, लेकिन हम यहाँ इसकी cutoff जो मानेंगे थर्ड राउंड तक 517 cutoff रही थी पिछले साल तक। तो इसमें जो सिक्स हाई Fees वाले कॉलेजेज हैं जो 16 से 22 लाख हैं, इनकी भी फी जो cutoff रहती है 275 मार्क्स सप्तगिरी की रही थी पिछले साल। बाकी रमैया वगैरह भी इसमें शामिल हैं, उनकी तो और भी ज्यादा cutoff रहती है 400 के नियर बाई या 350 cutoff रहती है उन कॉलेजेस की जिनकी हाई Fees है, अच्छे कॉलेज हैं। अब बात करें कि 24 में क्या cutoff रह सकती है, तो 24 में Karnataka स्टेट के लिए 530 cutoff रह सकती है, इतना हम मान के चल रहे हैं ये। अब बात करते हैं application form की, तो इसके application form फिल किए जा चुके हैं। मैंने पहले वीडियो बना के बता दिया था कि इनके application form फिल किए जा चुके हैं। आज लास्ट डेट है मार्क्स अपलोड करने की, तो जिन कैंडिडेट्स ने पहले एप्लीकेशन फिल कर दिया Karnataka स्टेट का, वो ट्वेल्थ के मार्क्स अपलोड कर दे, आज लास्ट डेट है उसकी, ट्वेंटी मई लास्ट डेट है। तो application form अगर दोबारा ओपन होंगे, वैसे चांसेज हैं कि ये Result के बाद में दोबारा ओपन होंगे, तो दोबारा ओपन होंगे तो हम आपको बता देंगे कि Karnataka स्टेट के फॉर्म ओपन हो गए हैं, आप फॉर्म फिल कर सकते हैं। इसमें सिक्योरिटी मनी की बात करें तो यहाँ फर्स्ट और second राउंड में कोई सिक्योरिटी मनी नहीं ली गई थी। पिछले साल इसमें पूरा ऑनलाइन Counselling हुई थी, स्ट्रे लास्ट स्पेशल को छोड़ करके बाकी सारी ऑनलाइन Counselling हुई थी। उससे पहले mop up राउंड ऑफलाइन हुआ करता था, इसलिए उसमें cutoff कम जाती थी mop up में। पिछली बार ऑनलाइन होने के कारण काफी cutoff गई थी और थर्ड राउंड में इसमें सिक्योरिटी डिपॉजिट करवाई गई थी वन लाख रुपीज। फर्स्ट और second, second राउंड में कोई सिक्योरिटी नहीं थी, थर्ड राउंड में इसमें वन लाख रुपए सिक्योरिटी डिपॉजिट करवाई गई थी। Counselling रूल्स अलग हैं इसके, Counselling रूल्स अलग हैं इसके। आपको first round में कॉलेज अलॉट हो जाती है तो आपको फिर चार ऑप्शन देने होते हैं, उन चार ऑप्शन में आप कौन सा ऑप्शन ऑप्ट करते हैं। अगर आप first round में seat लेते हैं तो second में जा सकते हैं या नहीं जा सकते, इस प्रकार के इसके रूल अलग हैं Karnataka के। तो ये हमारे स्टेट की बुक में हमने सब कुछ समझा रखा है क्या रूल है Karnataka के, वो इसमें अगर हम रूल मैं आपको बताऊँगा तो काफी लंबा वीडियो हो जाएगा, तो आप हमारी बुक के डाउनलोड करके देख सकते हैं, उसमें आ, इसके रूल्स के भी क्या रूल्स हैं इसमें। तो ये बात थी Karnataka स्टेट की। आप Karnataka स्टेट में बेझिझक admission ले सकते हैं, यहाँ कोई हिडन Fees नहीं है और यहाँ कोई फ्रॉड नहीं होता है।
अदर फ़ीस के अंदर जो अदर कोटा की फ़ीस है उसमें नेगोशिएट होता है, वो लास्ट की बात होती है। कॉलेज से आप संपर्क करके नेगोशिएट करवा सकते हैं, इसकी काफी ज्यादा फ़ीस होती है, तो कम फ़ीस पर भी जो एनआरआई की सीटें कन्वर्ट होती हैं अदर में, तो वहाँ भी admission हो जाता है इसमें। तो इसके लिए आप लास्ट में ट्राई कर सकते हैं। तो Karnataka स्टेट के बाद में बात करते हैं हम Kerala स्टेट की। Kerala स्टेट में स्टूडेंट Karnataka के बाद admission सोचते हैं, लेकिन इसकी कट ऑफ ज्यादा जाती है Karnataka स्टेट से। कट ऑफ ज्यादा क्यों जाती है यहाँ? कट ऑफ ज्यादा इसलिए जाती है कि इस स्टेट की फ़ीस सबसे कम है। ऑल इंडिया के जितने भी private कॉलेजेस हैं उनमें इस स्टेट की, ओपन स्टेट की सबसे कम फ़ीस है। यहाँ 19 private कॉलेजेस हैं और इन 19 private कॉलेजेस में जो टोटल सीट्स है वो अदर स्टेट कैंडिडेट के लिए 388 सीट्स हैं, जिसमें एनआरआई भी शामिल हैं और 19 private कॉलेजेज हैं जिनमें अदर कोटा है। ये 15% कोटा 2019 से फर्स्ट बार इंट्रोड्यूस हुआ था। फ़ीस की बात करें तो यहाँ अलग-अलग कॉलेज की अलग-अलग फ़ीस है, 7 लाख से लेकर 9 लाख तक यहाँ ट्यूशन फ़ीस है। अदर की बात करें तो इसमें हॉस्टल वगैरह का सब कुछ मिला के 2 लाख अदर एक्सपेंस हो जाता है, तो टोटल 9 से 11 लाख पर ईयर की फ़ीस पड़ जाती है। यहाँ जो सबसे कम फ़ीस है, इससे कहीं कम फ़ीस की कोई कॉलेज नहीं है इंडिया में, private स्टेट की बात करें, ओपन स्टेट की। कट ऑफ की बात करें तो यहाँ 531 कट ऑफ है। मैंने आपको बताया फ़ीस के कारण यहाँ कट ऑफ ज्यादा रहती है Karnataka स्टेट से। इस बार 545 रह सकती है यहाँ, क्योंकि इस स्टेट का जो फ़ीस का इंक्रीमेंट होता है वो 20,000 30,000 के नियर बाई पर ईयर होता है, ज्यादा फ़ीस इंक्रीमेंट होता नहीं है। तो अगर हम मान के चलते हैं तो यहाँ 10 से 11 लाख या 12 लाख तक आपको कॉलेज मिल सकती है यहाँ इस फ़ीस पर। application form की बात करें तो यहाँ के application form भी पहले फिल करवाए जा चुके हैं, लेकिन 3-4 दिन के लिए फिर से ये ओपन होते हैं। Result आने के बाद में ओपन होने की पॉसिबिलिटी है और ये 3-4 दिन के लिए ही ओपन होते हैं। आप हमारे चैनल से जुड़ के रहे, हम आपको बता देंगे ये कब ओपन होते हैं। सिक्योरिटी मनी की बात करें तो फर्स्ट में five thousand rupees first round में डिपॉजिट करवाए जाते हैं। second राउंड से इसमें 95,000 फिर से यानी 1 लाख रुपए की सिक्योरिटी डिपॉजिट होती है। Counselling रूल इस स्टेट के अलग है जो हमारी स्टेट की बुक में आपको मिल जाएंगे। या first round में अगर आपको seat अलॉट हो जाती है तो वो लेनी होगी, अगर आप नहीं लेते हैं तो यहाँ फर्स्ट में ही Counselling से बाहर हो जाते हैं। इस प्रकार के रूल से यहाँ 12 government कॉलेजेज हैं Kerala स्टेट में। Kerala स्टेट में जो कॉलेजेज मिलती हैं इस नंबर पर, जो हाई मार्क्स पर कॉलेज मिलती हैं, वो तो 4 कॉलेज हैं, पुष्पगिरी वगैरह हो गया, जुबली मिशन हो गया, वो तो हाई मार्क्स पर मिलती हैं, उनकी फ़ीस भी कम है। लेकिन जो आपको ये बाद में जो कॉलेज मिलेगी, वायनाड वाली कॉलेज मिलेगी, इसके बाद में और भी बहुत सारे कॉलेजेज हैं। तो मैं सोचता हूं कि Karnataka स्टेट इस स्टेट से बेहतर होता है अगर आप फ़ीस अफोर्ड कर सकते हैं तो। कॉलेज को देखें तो Karnataka स्टेट के कॉलेजेज इनसे बेहतर होते हैं। फ़ीस का फर्क है 2 या 3 लाख पर ईयर का। तो आप देख सकते हैं कि आपको Karnataka स्टेट में admission लेना है या फिर Kerala स्टेट में admission लेना है। एक बात मैं आपको बता देता हूं जो मैंने प्रैक्टिकली अनुभव की है, Karnataka स्टेट में जब हम किसी भी कॉलेज में जाते हैं, private कॉलेजेस में, तो वहां हमें नॉर्थ ईस्ट के स्टूडेंट यानी नॉर्थ के अपने तरफ के दिल्ली, राजस्थान, UP, हरियाणा, बिहार, झारखंड, एमपी, इस स्टेट्स के बच्चे वहाँ आपको काफी मिलेंगे। यानी वहाँ के कॉलेजेस में आप इधर का माहौल ही पाएँगे। लेकिन Kerala में ये 2019 से स्टार्ट हुआ है 15 परसेंट all india quota, तो Kerala स्टेट में वहाँ इस तरफ के इतने बच्चे मिलते नहीं हैं और वहाँ हर एक कॉलेज में 15-15 सीटें ही, 15 परसेंट सीटें ही हैं, तो सीटें कम है, इस तरफ के बच्चे Kerala स्टेट में कम है। ये मैं आपको प्रैक्टिकली बता रहा हूँ ये बातें। अब जो तीसरा स्टेट है वो छत्तीसगढ़ है। छत्तीसगढ़ के तीन कॉलेजेज हैं। हालाँकि कॉलेज को मैं इतना अच्छा तो नहीं मानता, लेकिन वहां की Fees को देखते हुए स्टूडेंट छत्तीसगढ़ स्टेट में admission लेना पसंद करते हैं। अपने स्टेट में, जिन स्टेट्स में अपने स्टेट में Fees ज्यादा होती है तो वो छत्तीसगढ़ की तरफ में मूव करते हैं। इन स्टेट्स के बच्चे जो मैंने बताए, राजस्थान, UP, हरियाणा और बिहार साइड के जो बच्चे हैं ये छत्तीसगढ़ की तरफ में मूव करते हैं। अब यहाँ तीन private कॉलेज हैं छत्तीसगढ़ में। तीन private कॉलेज में मैं इतना अच्छा तो नहीं मानता स्टैंडर्ड इनका। जो श्री शंकराचार्य है उनकी Fees है seven lakh ninety nine thousand one hundred eighty seven. ये जो Fees मैं आपको बता रहा हूं ये तेईस, चौबीस, पच्चीस, तीन साल के लिए फिक्स की है वहां की Fees रेगुलेशन कमेटी ने। और उनमें यह भी लिखा गया है कि अगर स्टूडेंट नहीं चाहे तो ये हॉस्टल वगैरह में जरूरी नहीं है कि वो हॉस्टल वगैरह में रहे ही, वो बाहर भी रह सकता है। ये ट्यूशन Fees उसको देना जरूरी है। लेकिन कॉलेजेस की जो टोटल Fees है वो जो मैंने रेड में दिखा रखी है वो है रिम्स की सात लाख पैंतालीस हजार एक सौ सत्तासी है, लेकिन जो पूरी Fees है वो ये है। श्री बालाजी की seven lakh fifty thousand one hundred eighty seven है, लेकिन फुल Fees ये है जिसमें हॉस्टल वगैरह, मैस वगैरह सब कुछ शामिल है। हालांकि वहां की Fees रेगुलेटरी अथॉरिटी ने ये दे रखा है कि स्टूडेंट चाहे तो वो बाहर भी रह सकता है स्टूडेंट, लेकिन ये जो कॉलेजेस हैं मैं बोलता हूं ये इतनी Fees तो लेके ही रहते हैं, किसी ना किसी वे से इतनी Fees ले ही लेते हैं वो। तो Karnataka स्टेट में भी Fees के कारण स्टूडेंट वहां admission लेते हैं। अब यहाँ की जो तीन कॉलेजेस हैं, इन तीन कॉलेजेस में admission स्टूडेंट मजबूरी से ही लेना होता है। मैं यहाँ आपको एक सजेस्ट करूंगा कि आपके Marks अगर ठीक हैं तो आप Karnataka स्टेट अवेल करें इसकी बजाय। अब 2023 की cutoff देखें तो 492 cutoff गई थी इसके मैनेजमेंट कोटा की। यहाँ के तीन private कॉलेजेस में 64 seat है तो 192 टोटल सीट्स है और 22 22 एनआरआई की सीटें तो 66 seat एनआरआई की हैं। इस बार की cutoff की बात करें तो 515 Marks रह सकती है। ये जो 492 मैं cutoff बता रहा हूं ये थर्ड राउंड की cutoff है। स्ट्रे में एक दो सीटें जाती हैं, वो कॉलेज के पास जाती हैं सीटें, उनकी आप बिल्कुल आशा मत करना। वो जो कॉलेज के अंदर सीटें जाती हैं, कॉलेज पर उनका पूरा अधिकार है किसको admission देते हैं वो, किसको admission नहीं देते हैं, ये वो रूल के हिसाब से अपनी मर्जी चलाते हैं, रूल के हिसाब से करते हैं वो सारा सब कुछ। वो seat अलॉट करते हैं, दो तीन seat ही बचती हैं, किसी में तीन seat बच जाती है, किसी में चार seat बच जाती हैं। तो इनके वो आप मान के नहीं चले, आप थर्ड राउंड तक ही मान के चले, क्योंकि इसमें थर्ड राउंड ऑनलाइन होता है थर्ड राउंड तक, और ऑनलाइन तक इसमें कोई किसी प्रकार की गड़बड़ी नहीं होती है।
stray round में वहाँ ऑफलाइन होता है, वहाँ कॉलेज अपने हिसाब से admission लेते हैं, उनको चाहिए डीडी चाहिए, तो अगर किसी स्टूडेंट के पास डीडी नहीं है, बैंक गारंटी चाहिए, मैं सोचता हूँ आप मेरी बात समझ रहे होंगे। अब यहाँ के जो application form है, वो application form अभी Result आने के बाद जब MCC की Counselling स्टार्ट हो जाएगी उसके बाद में स्टार्ट होंगे इनके application form. सिक्योरिटी मनी की बात करें तो सिक्योरिटी मनी यहाँ पहले second राउंड में डिपॉजिट हुआ करती थी, अभी first round में ही one lakh rupees security money यहाँ डिपॉजिट होती है। अगर किसी को seat मिल जाती है तो वो सिक्योरिटी वापस नहीं होती है। Counselling रूल इस स्टेट के बहुत ही अलग हैं, वो हमारी स्टेट की बुक में आपको मिल जाएँगे। अगर आपको first round में seat अलॉट हो जाती है, आप नहीं लेते हैं तो आप Counselling से बाहर हो जाएँगे। ऐसे रूल, Counselling रूल यहाँ इस स्टेट्स में है। अलग अलग स्टेट के अलग अलग Counselling रूल हैं। इन Counselling रूल्स को आप हमारी बुक में देख सकते हैं, कौन सी आ, स्टेट में क्या रूल्स हैं। अब नेक्स्ट स्टेट बात करते हैं हम उत्तर प्रदेश स्टेट की। एक जाना पहचाना नाम जो पहले हुआ करता था हिडन Fees के नाम से जाना जाता था, लेकिन आजकल government ने पूरा कंट्रोल कर दिया है। हालाँकि ये हिडन Fees लेते हैं, लेकिन 50,000 या 1 लाख के नियर बाई पर ईयर की हिडन Fees इससे ज्यादा नहीं ले सकते। वो किसी भी नाम से ले सकते हैं, वो Exam Fees हो गया या कुछ हो गया, तो किसी किसी कॉलेज में ये 50,000 के नियर बाई लेते हैं, किसी में 60,000 हिडन Fees ले लेते हैं। बाकी जो government ने Fees तय कर रखी है वही Fees ये लेते हैं। आइए एक बार इन कॉलेजेस की डिटेल्स हम देख लेते हैं पूरी की पूरी, क्योंकि UP स्टेट में अभी admission लेने में कोई प्रॉब्लम नहीं है, कोई खतरा नहीं है, कॉलेजेस में admission लेने से कोई दिक्कत नहीं है। जो पहले लोग ये मानते थे कि UP की तरफ के कॉलेजेस में हमें नहीं जाना है, लेकिन आजकल ऐसी कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ टोटल 31 private कॉलेजेस हैं और UP में खास बात यह है कि इसमें अपने स्टेट का कोई कोटा नहीं होता private कॉलेजेस में। अदर स्टेट के कैंडिडेट भी उतने ही एलिजिबल हैं जितने UP स्टेट के कैंडिडेट एलिजिबल हैं इसमें। तो इसमें टोटल जो ओपन seat है 4656 है, फिफ्टी सीट्स हैं, इसमें पाँच माइनॉरिटी कॉलेज इंक्लूड हैं जिसमें 700 सीट्स हैं इसमें। अब Fees की बात करें तो ये ten lakh seventy seven thousand two hundred twenty nine Sitapur की सबसे कम Fees की कॉलेज है और सबसे ज्यादा fees thirteen lakh seventy three thousand seven hundred sixty Shri Ram Murti की Fees है। यहाँ हॉस्टल डेढ़ लाख से एक लाख पिछहत्तर हजार यानी नॉन एसी लेते हैं तो डेढ़ लाख, और अगर एसी अगर हॉस्टल लेते हैं तो वन लाख सेवेंटी फाइव थाउजेंड आपको यहाँ पे करना पड़ेगा। इसमें मैस भी इंक्लूड है, अदर Fees 85,600 है और इसमें आपको admission के टाइम में 3 लाख रुपए सिक्योरिटी डिपॉजिट करनी होती है, जो course कंप्लीट होने के बाद आपको वापस मिल जाएगी। तो मैंने Fees के बारे में आपको बता दिया है। माइनॉरिटी कॉलेजेस की Fees fifteen lakh sixty nine thousand से सेवनटीन लाख तक की है। यहाँ जो माइनॉरिटी कॉलेज हैं इनकी Fees ज्यादा है यहाँ पर। तो हिडन Fees के बारे में भी मैंने आपको बता दिया, Fees के बारे में भी बता दिया है। UP स्टेट की एक बात और बता देता हूं मैं यहाँ, इस साल के लिए Fees का इंक्रीमेंट यहाँ होने की पूरी पॉसिबिलिटी है, क्योंकि तीन साल से इस स्टेट में Fees नहीं बढ़ी है, चाहे वो ट्यूशन Fees हो, हॉस्टल Fees हो, अदर Fees हो, तीन साल से सेम ही Fees रह रही है। तो इस बार पूरी चांसेज हैं यहाँ के कि इस बार Fees इंक्रीज होगी, और इंक्रीज होगी तो ये किस अमाउंट में इंक्रीज होगी ये तो समय ही बताएगा।
अब कट ऑफ की एक बार हम बात कर लेते हैं तो UP स्टेट की 2022 की कट ऑफ की बात करें तो क्वालिफाइंग मार्क्स पर भी यहाँ कॉलेज मिल गए थे, लेकिन पिछले साल 236 मार्क्स पर private कॉलेजेस मिले थे। माइनॉरिटी ओपन हुआ था 200 पर, 200 पर माइनॉरिटी कॉलेज मिला था अदर स्टेट कैंडिडेट को किसी भी कैटेगरी को ओपन में। लेकिन जो जैन माइनॉरिटी के कैंडिडेट हैं, तीर्थंकर medical college है 139 पर मिला था, और मुस्लिम माइनॉरिटी के जो कॉलेज हैं उसमें लास्ट कॉलेज 146 मार्क्स पर मिला था। ये माइनॉरिटी के कॉलेज हैं, माइनॉरिटी के कैंडिडेट्स को मिलते हैं ये कॉलेज। अब 2024 के लिए मैं आपको 250 कट ऑफ प्रेडिक्ट कर रहा हूं, लेकिन ये कट ऑफ डिपेंड करेगी यहां की Fees पर, कितनी Fees इंक्रीज होती है और यहां कितने private medical college ओपन होते हैं उस पर डिपेंड करेगी। लेकिन अगर ज्यादा Fees नहीं बढ़ी, काफी सारे private कॉलेजेस, 8-9 private कॉलेजेस अगर यहां ओपन हुए तो ये 20 यानी कि 250 मार्क्स तक ये कट ऑफ जा सकती है। application form की बात करें तो Result के बाद जब MCC की Counselling स्टार्ट होगी उसके बाद इसके application form फिल किए जाएंगे। सिक्योरिटी मनी first round में ही 2 लाख रुपए डिपॉजिट करवा ली जाती है। इसके Counselling रूल अलग हैं। इसके Counselling रूल ये हैं, first round में seat अलॉट होती है, आपको लेना पड़ेगा, नहीं लेते हैं तो आपकी सिक्योरिटी मनी जब्त हो जाती है। हालांकि अगले राउंड में आप फिर से सिक्योरिटी मनी डिपॉजिट करके पार्टिसिपेट कर सकते हैं, वो सेपरेट थिंग है, लेकिन यहां आपकी सिक्योरिटी मनी डिपॉजिट हो जाएगी। सबसे बड़ी बात, इंपॉर्टेंट बात मैं आपको UP स्टेट के लिए यह बता देता हूं कि अगर आपको UP स्टेट में admission लेना है तो first round में ही admission लेना है, otherwise second round, third round, mop up round, आगे जितने भी राउंड आते जाएंगे उनमें कट ऑफ हाई जाती जाएगी। इसलिए अगर UP स्टेट में आपको admission लेना है तो first round में ही आप admission लेके अपने seat सिक्योर कर लें और उसके बाद अपग्रेडेशन में डाल दें। तो मैंने आपको ये चार स्टेट्स के बारे में बता दिया है और ये चार स्टेट पॉपुलर स्टेट हैं, हर एक स्टूडेंट इनमें admission लेना चाहता है, इनकी फीसें कम हैं, जो भी बात है वो मैंने आपको बता दी है। उत्तर प्रदेश स्टेट में अभी admission लेने में डरने वाली कोई बात नहीं है, काफी स्टेट से, वेस्ट बंगाल से, बाकी एमपी वगैरह से लड़कियां भी इसमें MBBS कर रही हैं, कोई किसी प्रकार का कोई डर नहीं है। यहाँ पर medical college में यहाँ किसी प्रकार की कोई परेशानी नहीं है। अगर आप यहाँ की Fees अफोर्ड कर सकते हैं तो आप आपके जो मार्क्स हैं वो कट ऑफ रेंज में आ रहे हैं, तो UP में admission लेने में कोई बुराई नहीं है। तो ये जानकारी थी चार स्टेट्स के बारे में। अलग स्टेट्स के बारे में अलग-अलग जानकारी हम फिर से लेके आएंगे। ये हमने आपको जानकारी दी है 15 लाख तक के बजट के अकॉर्डिंग। 15 लाख के बजट से ज्यादा आप स्पेंड करना चाहते हैं, आपके मार्क्स कम है, तो उसके लिए मैं सेपरेट वीडियो बनाऊंगा कि आपको कौन से स्टेट में लेना चाहिए। ये चार स्टेट पॉपुलर स्टेट हैं, इनमें आप admission ले सकते हैं, कोई किसी प्रकार का फ्रॉड नहीं है, आराम से आप MBBS करके अपना सपना पूरा कर सकते हैं।
अब नेक्स्ट में बात करता हूं, अगर आप Counselling के बारे में जानकारी लेना चाहते हैं तो 14 जून को Result आ जाएगा एनटीए का, नीट का। उसके बाद में 10-12 दिन बाद Counselling स्टार्ट हो जाएगी। तो इसमें हमारी तीन बुक अवेलेबल हैं, MCC के लिए, all india quota के लिए है, स्टेट के लिए है, जो मैंने आपको ये अभी स्टेट्स की बातें बताई उसमें और बहुत कुछ स्टेट की सभी कुछ दिया गया है। ayush वेटनरी की बुक भी है। अब ऑल इंडिया की जो बुक है उसमें ये सारी फैसिलिटी है, ओपन कोटा के बारे में, BSc nursing, AIIMS, JIPMER, AFMC, DUIP, central pool quota, सब के बारे में भरपूर जानकारी दी गई है। चॉइस लिस्ट दी गई है 2024 में आपको कैसे चॉइस फिल करनी है, round wise, category wise cut off दी गई है, Counselling प्रोसेस को समझाया गया है। इसी प्रकार से हमने अदर स्टेट के बारे में भी समझाया है। आ, ये जो चॉइस लिस्ट दी गई है ऑल इंडिया की, कैसे आपको चॉइस फिल करनी है, कट ऑफ प्रीवियस ईयर की 4 साल की, एम्स की कट ऑफ अलग, डीम्ड के बारे में बहुत कुछ समझाया गया है, कहाँ है, कितनी Fees है, हॉस्टल Fees कितनी है, कट ऑफ क्या रही है, और इसमें सेंट्रल पूल कोटा के बारे में भी समझाया, Counselling प्रोसेस को बहुत अच्छी तरह से समझाया। स्टेट में भी ये सारी सेम स्टेट वाइज सब कुछ समझाया गया है, Fees के बारे में, कट ऑफ के बारे में, वहाँ के Counselling प्रोसेस के बारे में, और इसके बारे में कि आपने कैसे चॉइस फिल करनी है, डॉक्यूमेंट्स की क्या रिक्वायरमेंट, ayush और वेटनरी के बारे में भी बहुत कुछ समझाया गया है। इसको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स से मोर पर क्लिक करेंगे तो यहाँ तीनों बुक्स के लिंक आपको मिल जाएंगे, या हमारी वेबसाइट से भी आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। वेबसाइट पर जाएंगे तो आपको यहाँ किसी बुक पर आप क्लिक करेंगे तो वहां डाउनलोड के लिंक पर पहुंच जाएंगे, वहां से आप डाउनलोड कर सकते हैं इन तीन बुक्स को, जिस बुक्स को आप डाउनलोड करना चाहते हैं। बाकी जैसे ही आप डाउनलोड करेंगे, जो मोबाइल नंबर देंगे हम उन पर आपसे बात कर लेंगे। आप हमारी पेड सर्विस भी ले सकते हैं, लेकिन जो हमारी पेड सर्विसें हैं वो लिमिटेड हैं। Result के बाद हम अनाउंस कर देते हैं कि हम अभी पेड सर्विस नहीं देते, क्योंकि पिछली बार हमने अनाउंस कर दिया था Result के बाद में, क्योंकि हम लिमिटेड बच्चे ही Counselling के लिए रखते हैं। तो जिन बच्चों से, जिन बच्चों को हमारे से कांटेक्ट करना है, जैसे ही बुक डाउनलोड करेंगे हम आपसे बात कर लेंगे। तो ये जानकारी थी चार पॉपुलर स्टेट्स के बारे में। बाकी स्टेट्स का वीडियो मैं आपके सामने फिर से लेके आऊंगा। मिलेंगे नई जानकारी के साथ नए वीडियो में, आपसे फिर से मुलाकात होगी। तब तक के लिए मैं Harsahay chopra आपसे लेता हूं विदा। जय हिंद।